अगर आप इस वीडियो को देखोगे तो इस वीडियो में आपको टूटल चार पार्ट मिलेंगे पहले पार्ट में हमने बताया है कि ICAR exam क्या होता है इसमें कौन-कौन से course होते है, exam pattern क्या होता है, application form कब आएगा दूसरे पार्ट में हमने बताया है कि career option क्या है दूसरा पार्ट इस वीडियो का सबसे ज़ादे important है एंड इसके बाद हमने syllabus के बारे में बताया है और फिर हमने आपको बताया है कुछ top college जो की important है इनसे अगर आप B.T.E.C. करते हो तो आपका जो career होता है वो safe zone में रहता है, ठीक है? तो यहाँ पे मैं एकदम basic से start करूँगा सबसे पहले बात करेंगे कि ICAR exam क्या होता है तो ICAR का full form है Indian Council of Agriculture Research यह एक national level का exam होता है साल में एक बार conduct करवाया जाता है National Testing Agency यानि N.T.A. के द्वारा और ICAR exam देने के बाद आपको जिन colleges में admission मिलता है वहाँ पे आपको bachelor's और master की degree मिलती है agriculture के different courses में exam pattern की बात करें तो यह जो exam है, यह CBT mode में होता है यानि computer based test होता है total जो question होते हैं, वो 150 होते हैं per question 4 marks का होता है अगर आप कोई question गलत attempt कर देते हो तो उसके लिए minus 1 mark की negative marking होती है और अगर आप किसी question को attempt ही नहीं करते हो तो उसमें आपको कोई भी negative marking नहीं देखने को मिलेगी total जो marks होते हैं वो 600 होते हैं और यहाँ पे different different subject के group exam दे सकते हैं अगर आप PCBC हो यानि physics chemistry bio से हो तो आप eligible हो, PCM वाले भी eligible हैं PCA यानि physics chemistry और agriculture वाले भी eligible हैं और जो duration होता है वो two and half hour का होता है paper का जो medium होता है वो Hindi और English होता है यानि Hindi और English दो language में ये paper आता है और अगर बात करें इसमें कौन-कौन से course offer होते हैं तो यहाँ पे BTEC और BSC का course offer होता है BSC का जो normal course होता है वो आपने सुना होगा कि 3 years का होता है लेकिन यहाँ पे agriculture का जो BSC का course है जिसे ICAR approve करता है वो 4 साल का होता है कुछ private university है जो 3 साल का course भी कराती है लेकिन आप उनसे बचिएगा उनमें आप course मत करिएगा क्योंकि 3 साल के course को BSC में ICAR जो है वो approval नहीं देता है BTEC का course तो 4 साल का ही होता है तो यहाँ से आप देख सकते हो total seat matrix हमने बता रखा है BTEC यहाँ पे अगर आप करना चाहते हो तो agriculture engineering है, dairy technology है, food technology है, bio technology है and BSC अगर आप करना चाहते हो तो agriculture है, horticulture है, foresty है तो इसका आप screenshot लेकर रख लीजिएगा अगर आप BTEC या BSC करना चाहते हैं तो यह seat matrix आपकी काफी help करेगा आपके counseling के time पे इसके बाद बात करते हैं कि आपका exam कब होगा तो ICAR 2021 के लिए जो online application form है वो March के first beat में release कर दिये जाएंगे यह जो dates मैं बता रहा हूँ यह exact dates नहीं है, tentative dates है जब हम यह video suit कर रहे हैं तब तक ICAR 2021 ने अपनी application form की dates release नहीं की है officially तो यहाँ पे हम complete जो schedule आपको दिखा रहे हैं application form release होने से लेके counseling तक का यह पूरा का पूरा tentative है तो इसे आप note down कर लिजेगा इसी के आसपास हर एक साल ICAR का जो procedure होता है वो complete कराया जाता है अगर सब कुछ सही चलता है तो application fees कितनी pay करनी होगी तो using course के लिए journal OBC वाले बच्चों को 500 SCHT वाले बच्चों को 200 पे करना होगा और PC course के लिए journal और OBC के लिए 600 fees है और SCHT के लिए 300 fees है अगर बात करते हैं eligibility criteria की तो eligibility criteria simple है अगर आप class 12 में हो या फिर आपने class 12 pass out कर लिया है तो आप इस exam के लिए eligible हो ठीक है इस exam को देने के लिए आप physics chemistry math, physics chemistry bio, physics chemistry agriculture ऐसे group से होने चाहिए and age limit इन्होंने बता रखा है कि 16 years से उपर होनी चाहिए आपकी age आप अगर journal category से हैं तो आपको 50% score करना होगा reservation category से है तो 40% score करना होगा class 12 में and PZ course के लिए आप यहां से eligibility criteria देख सकते हैं PZ के लिए जो age रखी है इन्होंने minimum वो रखी है 19 years syllabus क्या होगा exam का तो यूजी course के लिए यहाँ पे हमने syllabus बता रखा है PCM बाले physics chemistry और mathematics का syllabus देखेंगे PCV बाले बायो का syllabus देखेंगे तो यह जो syllabus है इसका आप screenshot लेके रखती जेगा मैंने clean कर दिया है यहाँ पे अगर मैं basically बात करूँ physics chemistry और mathematics की तो इसके paper का जो difficulty level होता है ना वो J.E. का जो paper होता है joint entrance examination engineering admission के लिए उससे बहुत ही low होता है पेपर का difficulty level काफी low होता है आपको basic point पे काम करना होता है आपको advance question नहीं लगाने होते है ICAR के लिए अगर आप J.E. का prepare कर रहे हो तो यह already cover हो जाता है इसमें आपको कुछ अलग से नहीं पढ़ना होता है अगर आप agriculture से graduate हो जाते हो B.E.C. ये B.E.C. कर लेते हो तो फिर आपके पास career options क्या क्या होते है तो देखो अगर आप agriculture से B.E.C. कर रहे हो तो अगर आप on campus placement का सोच रहे हो कि आप college में हो वहीं से आपका placement हो जाए वहीं से आपकी job लग जाए तो वहाँ पे जो आपकी salary होती है वो काफी कम होती है वो 2,80,000 रुपे से 4,00,000 रुपे सालाना तक होती है और ये जो salary है ये काफी कम माली जाती है और यहाँ पे आपके पास option भी कम होते है यानि chances भी कम होते हैं कि आपकी job लग जाएगी और जब आप एक अच्छे college में होगे जो top के college है वो 2,80,000 से 4,00,000 के बीच ही रहती है कुछ company है जैसे tractor manufacturer जितनी भी company है form machinery जो बनाती है fertilizers जो बनाती है और marketing के लिए आपको ये recruit करते हैं तो on campus placement के लिए जो b.tech का option है या b.sc का option है agriculture में ये मेरे हिसाब से waste है इसमें आपको बहुत ही नुकसान face करना पड़ता है इसमें आपका फाइदा कुछ नहीं होता है ठीक है क्योंकि यहाँ पे आपके पास पहली बात तो job भी कम है और salary भी कम है अगर आपने b.tech या b.sc कर लिया ICAR के किसी college से और आपको अपनी जो salary है वो private sector में बढ़ानी है यानि private sector में काम करना है और salary भी अच्छी होने चाहिए तो इसके लिए आपके पास कई सारे options होते हैं जो मैं अब आपको बता रहा हूँ आप ICAR-JRF का exam दे सकते हो इससे आपकी जो salary है वो काफी improve हो जाती है ICAR-JRF से आप PhD Research oriented program में जा सकते हो आप Masters में जा सकते हो और आप CAT का exam देखे ABM यानि Agree Business Management का course कर सकते हो Agree Business Management का जो course है वो IIM अहमदाबाद और IIM लखनाव उफर करते हैं और ये दोनों जो IIM हैं बेसिकली जो IIM अहमदाबाद है वो टॉप का है और आप Google करो कि इसके package कितने होते हैं इसके salary package कितने होते हैं तो आपको अपने आप इस college की जो हैसियत है वो पता चल जाएगी बहुत ही बढ़ियां college है यहाँ पे अगर आपको admission मिल रहा है ABM course में Agree Business Management में तो आपका जो starting salary package होगा न वो 7-8 लाग रुपए से कम किसी भी हालत में नहीं होने वाला है यह आप मेरा guarantee लिक के ले लो ठीक है न 7-8 लाग रुपए तो एकदम आसानी से आपको मिल जाएंगे और यह आपका 12-15 लाग तक भी पहुँच सकता है cat का जो exam होता है वो तो सब के लिए same होता है लेकिन यह जो ABM का course है यह agriculture वाले बच्चों के लिए होता है और इससे आपको बहुत benefit मिलता है ठीक है इसके बाद आप PZDM कर सकते हो यहाँ पे जो package होता है वो 5-7 लाग के बीच हो जाता है PZDM आप ABM से कर सकते हो NIE AM जैपूर है वहाँ पे आपको जो placement percentage मिलता है वो approach 80-90 होता है और 80-90% placement किसी agriculture college का होना काफी बढ़िया होता है काफी बड़ी बात होती है अपने आप में अगर आप private sector को छोड़ government sector में अपना carrier देख रहे हो BTK या BSC के बाद तो यहाँ पे जो सबसे tough exam माना जाता है वो नवार्ट का माना जाता है agriculture में इसकी जो starting salary होती है वो 70,000 होती है यहाँ पे तीन paper होते है AFO का exam होता है यह banking sector की job है इसकी जो starting salary होती है वो 50,000 होती है जो lowest salary होती है वो 30,000 पर month होती है जो की RAEO की होती है तो यहाँ पे कई सारे government job है इनके paper होते हैं अलग-अलग हमने यहाँ पे difficulty के हिसाब से सारे paper को categorize कर रखा है अपने field से हट के कुछ non-technical में करना चाहते हो तो फिर आपके पास option है UPSC का SSC, bank, railway, state exam तो यहाँ पे भी आप appear हो सकते हो इन सब के लिए भी आप eligible हो ठीके ना अगर आप technical में करना चाहते हो government job तो आपके पास ये option है इसके बाद बात करते हैं कि ICAR के अंदर कौन से top college आते हैं तो यहाँ पे हमने उन colleges के name mention कर रखे हैं जो कि top के college हैं और ICAR के अंदर आते हैं इन में से कौस्ट college ऐसे हैं जो सिर्फ PG या PhD का course offer करते हैं तो उनके सामने हमने mention कर रखा है कि यह जो college हैं यह सिर्फ PG और PhD वाले बच्चों के लिए हैं यह यूजी का course offer नहीं करते हैं यानि graduation course offer नहीं करते हैं और यहां पे बाकी जो college हैं वो graduation course भी offer करते हैं जैसे कि पंजाव एगी culture university हो गई जवार नेरी university हो गई यह जो college हैं यह आपको बढ़िया सा future दे सकते हैं आपको try करना हैं कि इन colleges में आप admission लें वीडियो के last में हमने कुछ question mention कर रखे हैं जो कि आप लोगों की तरफ से हमेशा हमसे पूचे जाते हैं तो ICAR के लिए apply करना है अगर तो आपको registration करना होगा ICAR के official site पे जो कि आपको इस वीडियो के description box में मिल जाएगी और वीडियो के first comment में भी मिल जाएगी ठीके ना registration process जो है वो मार्च के first week से start हो जाएगा ये tentative dates है क्योंकि जब हम वीडियो बना रहे हैं तब तक ICAR ने official dates release नहीं की है इसके बाद अगर आप class 12 में हैं तो आप eligible हैं आप ICAR का exam form fill कर सकते हैं अगर आप ICAR exam नहीं देते हो आपने registration form वगरा fill कर रखा है फीज बगरा पे कर रखी है तो आपका refund नहीं होने वाला है अगर आप foreign student हो तो आप ICAR का exam नहीं attempt कर सकते हो तो आपने इस वीडियो को patience full हो कर last तक देखा ये काफी बड़ी बात है तो आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो लाइक जरूर करिएगा अपने दोस्तों के साथ वीडियो सेयर करिएगा चैनल पने तो please make sure की चैनल को subscribe कर देए वेल आइकन को press कर दे ताकि इस तरह की वीडियो का notification हमारे चैनल का लगा तरब तक बहुत सके अगर आपको ये जो PPT है या फिर ये जो PDF है वो चाहिए तो आप comment box पे अपनी mail ID mention कर दीजेगा